हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है एक और न्यू Amaan Ansari की न्यू वीडियो में। और आप लोग सोच रहे होंगे कि शिनचैन कहाँ है, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि भाई यार यहाँ पे ना शिनचैन स्कूल जा चुका है, क्योंकि यार आठ बज चुका है और आप लोगों को तो पता ही है आठ बजे गाइस यार शिनचैन का स्कूल का टाइम रहता है, इसलिए यार शिनचैन तो स्कूल जा चुका है। अब गाइस यार घर में मैं अकेला हूँ। अब सोचो गाइस यार मैं क्या करूँ, शिनचैन के लिए मुझे यार कुछ खाने के लिए बनाना पड़ेगा, क्योंकि जब स्कूल से शिनचैन आता है ना तो गाइस यार वो बहुत ही भूखा रहता है, इसलिए मुझे यार उसे बेहतरीन वाला खाना खिलाना पड़ता है। भाऊ मालिक, घर में लगता है चोर घुस आए हैं। एक सेकेंड, ये तो चॉप का आवाज है, लगता है गाजर घर में चोर घुस आए हैं, इसलिए चॉप चिल्ला रहा है। चलो गाजर जल्दी से बाहर जाते हैं। एक सेकेंड, इतने सारे चोर, मैं इन सबको छोड़ूंगा नहीं। ओए तुम सब लोग मेरे घर में क्या चोरी करने के लिए आए हो? बट एक सेकेंड, तुम लोग कपड़े से तो गाइस यार चोर नहीं लगते, तो तुम लोग हो कौन? अरे यार दोस्तों ये देखो, ये जो बीच वाला है ये तो गाइस यार प्रिंसिपल है, वो भी शिनचैन के स्कूल का। हाँ मैं प्रिंसिपल हूँ, और प्रिंसिपल को गन दिखाना बंद करोगे? अरे हाँ हाँ सॉरी प्रिंसिपल सर। भाऊ ये सब चोर है ना मालिक, बोलिए मैं इन सबको काट लूं? नहीं चॉप, ये सब लोग चोर नहीं है, ये सब लोग शिनचैन के स्कूल के टीचर और प्रिंसिपल हैं, इसीलिए इन लोग को मत काट, शांति से वहां पे बैठ जा। ठीक है मालिक, मैं यहाँ पे बैठ जाता हूँ। ओके यार चॉप तो वहाँ पे बैठ चुका है। अरे यार एक बात बताइए, आप लोग आप लोग सब लोग यहाँ पे क्यों आ गए हैं? एक सेकेंड यार प्रिंसिपल सर आप ही बताइए हो क्या गया है? ये शिनचैन का घर है ना, और तुम शिनचैन के भाई हो ना? हाँ हाँ ये शिनचैन का घर है और शिनचैन का भाई मैं ही हूँ। हाँ क्या हो गया? मैं शिनचैन का प्रिंसिपल, लॉस सैंटोस का नंबर वन स्कूल का प्रिंसिपल बात कर रहा हूँ। तुमने जो शिनचैन को हमारे स्कूल में एडमिशन कराया है, तब से तब से हमारे सिर दर्द बढ़ चुकी है, हमारा स्कूल पागल हो चुका है। ये शिनचैन आता किधर से है हमें समझ नहीं आता। एक सेकेंड, आता किधर से है? वो तो हमारे घर से ही आता है, और ऐसा क्या कर देता वहां पे जिससे यार आप लोग की हालत इतनी खराब हो जाती है? वो तो हम लोग बताएंगे, बट मुझे एक बात बताइए, शिनचैन यहाँ पे स्कूल क्यों नहीं आ रहा है? एक सेकेंड, शिनचैन स्कूल क्यों नहीं आ रहा है? शिनचैन तो रोजाना निकल जा रहा है बैग लेकर के, वो स्कूल जाता है और वो आ भी जाता है सही टाइम में, तो भाई वो तो स्कूल रोजाना जा रहा है। नहीं, वो दस दिनों से स्कूल नहीं जा रहा है। क्या बोल रहे हो, दस दिनों से? दस दिन से तो वो रेगुलर स्कूल जा रहा है। और हाँ भाई वहां पे रोजाना स्कूल जाता है, मैं उसे टिफिन भी पैक करके देता हूँ, सुबह सुबह उठा भी देता हूँ। और एक सेकेंड, वो तो अभी फिलहाल स्कूल ही जा चुका है, आप जैसे कि देख पा रहे हैं आठ बज के एक मिनट हो चुके हैं और वो अभी तक स्कूल पहुंच भी गया होगा। नहीं, वो स्कूल नहीं पहुंचा है, वो रोजाना ऐसा ही करता है। हम लोग यहाँ पे बस ड्राइवर से भी पूछते हैं, लेकिन वो नहीं बैठता है बस में। क्या बस में नहीं बैठता है? तो वो स्कूल नहीं जाता तो कहाँ जाता है? यही तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, दस दिन पहले आपको नहीं पता क्या हुआ? दस दिन पहले क्या हुआ? मुझे नहीं पता दस दिन पहले स्कूल में क्या हुआ। शिनचैन तो बोला कि सब चीज नॉर्मल था, वो जाके पढ़ाई किया और घर में आकर के टीवी देखा और सो गया।
दस दिन पहले शिनचैन और ये बच्चे के बीच में लड़ाई हो चुकी थी। शिनचैन ने इसे इतना मारा इतना मारा कि इसका आज भी हुलिया एकदम बेकार है। देखिए बाल उल सब नोच डाले। और जब मैंने कहा कि शिनचैन दूसरे दिन अपने पेरेंट्स को बुला के लेके आना, उसके बाद से शिनचैन आ ही नहीं रहा है स्कूल। बताइए क्या किया जाए? एक सेकेंड, ये क्या मतलब कि शिनचैन स्कूल में लड़ाई किया और मुझे नहीं बताया? और भाई साहब ये क्या, ये तो शिनचैन से बहुत बड़ा लड़का है, ये तुम शिनचैन से क्यों लड़े, मुझे ये बात बताओ। वो सब छोड़िए, इसका हालत देखिए, इसका हालत कितना खराब कर दिया वो बच्चे ने। नहीं नहीं वो तो गलत बात है, बट मुझे ये जानना है कि ये इतना बड़ा सा लड़का शिनचैन में क्यों मारपीट करने लगा। ओए तुमने कुछ शिनचैन को कहा था क्या, मुझे जल्दी बताओ। नहीं, मैंने बस शिनचैन का ना चौका चिप्स गिरा दिया था, उसके बाद शिनचैन मुझसे लड़ने लगा। अच्छा, तूने शिनचैन का चौका चिप्स गिरा था, बट क्यों? नहीं नहीं, मैंने बस उससे एक पीस चौका चिप्स मांगा, उसने नहीं दिया, इसलिए मुझे गुस्सा आ गया तो मैंने उसका चौका चिप्स गिरा दिया। एक सेकेंड, तुम्हें नहीं पता शिनचैन अपना खाना शेयर नहीं करता, खास करके चौका चिप्स, और तुम उससे चौका चिप्स मांग रहे थे। अच्छा क्या शिनचैन ने कि तुझे मारा? तुम छोटे बच्चे लोग का खाना चुरा के टिफिन में खाते हो। मैं इतना मेहनत से शिनचैन को चौका चिप्स टिफिन में पैक करके देता हूँ और तुम बच्चों का टिफिन खाते हो, बदमाश बच्चे। देखिए मिस्टर फ्रैंकलिन, ये टिफिन खाता ही नहीं खाता वो बात अलग है, बट शिनचैन को इतना बुरा नहीं मारना चाहिए था इसे। अरे क्या कर सकते हैं, इसने भी तो शिनचैन का चौका चिप्स गिरा ही दिया ना, इसलिए शिनचैन को गुस्सा आ गया होगा, इसीलिए शिनचैन ने मिलकर के इसे इतना धो डाला। हाँ भाऊ मालिक, शिनचैन ने सही किया, क्योंकि अगर मेरा भी खाना कोई गिरा देगा तो मैं भी इससे गंदा धोऊंगा। हाँ ना चौप, बात सही है। अच्छा क्या शिनचैन ने? अच्छा अगर आपको ये ठीक लगता है तो ये देखिए बगल में आपके टीचर हैं जो शिनचैन को रोजाना पढ़ाते हैं, उनकी बातों से ही सुनिए कि वो कितना परेशान करता है क्लास में, शिनचैन पूरे क्लास का माहौल खराब करता है। अच्छा बगल में शिनचैन के टीचर हैं। अरे हाँ टीचर, बात बताइए, क्लास में शिनचैन क्या करता है? मुझे तो आगे बताता है कि वो रोजाना अच्छे से पढ़ाई करता है और रोजाना अच्छे से पढ़ लिख करके आईएएस बनना चाहता है। हाँ आईएएस, आईएएस वाले कोई लक्षण नहीं है उसमें। बाप रे बाप, उसके साथ जब मैं क्लास में पढ़ाता हूँ ना तो वह इतना गंद मचाता है, इतना गंद मचाता है, वो बैठे बैठे, मैं बोलना तो नहीं चाहता, पात देता है। क्या वो क्लास में बैठे बैठे पात देता है? हाँ, वो बैठे बैठे क्लास में पात देता है, उसके बाद पूरा क्लास ही सड़ जाती है, फिर हम सब लोग को क्लास से बाहर भागना पड़ता है। उसके बाद शिनचैन क्लास में भंगड़ा करता है, डांस करता है, और हाँ कभी कभी तो वो दूसरे का टिफिन भी चुरा के खा लेता है। क्या शिनचैन दूसरे का टिफिन खा लेता है? देखा, मैंने बोला ना वो दूसरे का टिफिन खाता है। आप मुझे डांट रहे थे कि मुझे बोल रहे थे कि मैं उसका टिफिन खाता हूँ, वो खुद सारे क्लास बच्चे लोग का टिफिन खा लेता है। गाइस शिनचैन क्लास में पात देता है और भाई दूसरे का टिफिन भी खा लेता है, ये तो शिनचैन बहुत गलत करता है। मुझे माफ करिए, मुझे माफ करिएगा।
माफी तो छोड़िए, मैं आपको और कुछ बताता हूँ। वो देखिए, वो है शिनचैन के क्लासमेट्स। मैं आपको बताता हूँ, उन्हीं लोग के मुंह से सुनिए कि शिनचैन क्या करता है वो लोग के साथ। अच्छा, ये शिनचैन के क्लासमेट है। अरे बाप रे भाई, एक बात बताओ, शिनचैन तुम्हारे साथ कैसा है पढ़ने लिखने में? तुम्हारे साथ तो अच्छी फ्रेंडशिप रखता होगा। अरे नहीं मत बोलिए, पता है शिनचैन ना बहुत ही बदमाश है। जब से हमारे स्कूल में वो एडमिशन लिया है तब से हमारे नाक में दम कर दिया है, कोई उसके बगल में बैठना नहीं चाहता है। अच्छा ऐसी बात है क्या? वो क्या करता है? अरे मत पूछिए, वो बिन बात के पता है हमारा होमवर्क चुरा लेता है। और हाँ, एक दिन क्या हुआ, उसने ना मेरा पेंसिल ले लिया और उसको दो टुकड़े में कर दिया। आधा पेंसिल मुझे दे दिया, आधा पेंसिल से लिखने लगा। अब आप ही बताइए, मैंने नया नया पेंसिल खरीदा था, उसने तोड़ दिया। अच्छा, वो ऐसा भी करता है, वो होमवर्क भी चुराता है और पेन पेंसिल भी चुरा लेता है। और भाई और क्या करता है वो? एक बार तो हद ही हो गया, शिनचैन ने टॉयलेट कर दी थी और वो बाथरूम में गया, वहां पे मैं बाथरूम कर रहा था, उसने मेरा पैंट चुरा लिया और पहन लिया और क्लास में बैठ गया और मुझे लंगू पंगू पूरा स्कूल घूमना पड़ा क्योंकि मेरे पास पैंट ही नहीं था। क्या शिनचैन तुम्हारा पैंट भी चुरा लिया? ओ नो, ये शिनचैन का बच्चा तो भाई स्कूल में बहुत ही ज्यादा शैतानी करता है। मुझे नहीं पता था इतना शैतानी करता है। भाई शिनचैन तो मुझे ये सब कुछ नहीं बताता था। माफ करिएगा प्रिंसिपल सर, मैं ये सब चीज देखूंगा। भाई मैं आप लोगों को वादा करता हूँ, शिनचैन आज के बाद ऐसा कुछ नहीं करेगा। अच्छा, शिनचैन आज के बाद ऐसा कुछ नहीं करेगा। अरे शिनचैन को बुलाइए तो जरा, शिनचैन तो स्कूल भी नहीं आता। बहुत हो गया, अब हम लोग शिनचैन को अपने स्कूल में नहीं पढ़ा सकते। हम लोग का नंबर वन स्कूल है, हम लोग का नाम बदनाम हो रहा है। ये लीजिए टीसी, मैं आपको टीसी दे रहा हूँ शिनचैन का। आज के बाद शिनचैन को स्कूल भेजिएगा ही मत। अरे प्रिंसिपल सर ऐसा मत करिए, ऐसा मत करिए प्रिंसिपल सर, ऐसा मत करिए। अगर शिनचैन को आप टीसी दे दीजिएगा तो शिनचैन का भविष्य खराब हो जाएगा। फिर शिनचैन कौन से स्कूल में एडमिशन लेगा, आप ही बताइए। आप लोग का ही नंबर वन स्कूल है, प्लीज ऐसा मत करिए। अच्छा किए सर, इसे टीसी दे दिए, अच्छा ही किए, ऐसे ही करना चाहिए सब बच्चे लोग को। ओए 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 बदमाश बच्चे, छोटे लोग का टिफिन गिराते हो तुम, निकल जाओ यहाँ से तो वरना मैं तुम्हें बहुत मारूंगा। गाइस मुझे इसके ऊपर बहुत ही गुस्सा रहा, मन कर रहा है इसे मारूं, बट क्या करूं, प्रिंसिपल है सामने, तो वरना अभी तक तुमको मार ही देते हैं। देखो मैं तुम्हें मार दूंगा। सर सर ये देखिए, शिनचैन का भाई मुझे गन दिखा रहा है। अरे नहीं नहीं, कहाँ गन दिखा रहा हूँ, कहाँ गन दिखा रहा हूँ? कैसे गन नहीं दिखा रहे हो? थोड़ी देर पहले तो तुम मुझे ही गन दिखा रहे थे। जब शिनचैन ऐसा ही है तो शिनचैन का भाई कैसा होगा बताओ? तुम भी ऐसे ही होगे। लो टीसी, और आज के बाद हमारे स्कूल में कतई मत आना। हाँ, शिनचैन को कतई मत भेजना हमारे स्कूल में। हाँ, शिनचैन को मत भेजिएगा स्कूल में, हमारा स्कूल में नाक दम करके रखता है वो बच्चा। ये शिनचैन को टीसी मिल गया, अब शिनचैन नहीं आएगा स्कूल। ओ नो गाइस यार, शिनचैन को टीसी मिल चुका है, अब ये शिनचैन क्या करेगा? अब शिनचैन को पढ़ाइएगा आंगनबाड़ी स्कूल में, मैं तो चलता हूँ पढ़ने के लिए।
गाइस मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा है, यही बच्चे के चक्कर में शिनचैन को टीसी मिला। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये ले, तेरे वजह से शिनचैन को टीसी मिला, ये ले। हाँ मैं प्रिंसिपल को कंप्लेन कर दूंगा कि शिनचैन का भाई भी मुझे मार रहा है, मैं भाग रहा हूँ। प्रिंसिपल सर देखिए ये मुझे मार रहे हैं। हाँ कर दे कर दे कंप्लेन, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एक सेकेंड, ये शिनचैन, ये शिनचैन का बच्चा कहाँ जा चुका है? अगर ये स्कूल नहीं जाता तो ये गया तो गया कहाँ? चॉप, शिनचैन कहाँ गया है मुझे जल्दी से बता दे। मालिक शिनचैन तो स्कूल ही गया है ना, आपको तो पता ही है सुबह सुबह उठ के दूध पी के स्कूल चला जाता है। वो स्कूल नहीं गया है मुझे इतना पता है, मुझे चुपचाप बता दो वो कहाँ गया है, तो वरना मैं तुम्हारा एक हफ्ता के लिए बर्गर बंद करा दूंगा। भाऊ नहीं, ऐसा मत करिए, एक हफ्ता के लिए बर्गर बंद मत करिए, शिनचैन सच में स्कूल ही गया है। लगता है तू ऐसा नहीं मानेगा, लगता है इसको दूसरे तरीके से लालच देना पड़ेगा। अगर तू मुझे नहीं बताता है ना तो मैं तुम्हें एक महीने तक बर्गर नहीं दूंगा, और अगर तुम मुझे अभी बता देते हो तो मैं तुम्हें अभी दस बर्गर दूंगा। भाऊ मैं बता देता हूँ, लेकिन एक मैं बात बता रहा हूँ कि शिनचैन को पता नहीं चलना चाहिए मैंने उसे पकड़ाया है। हाँ हाँ नहीं पता चलेगा, नहीं पता चलेगा। भाऊ शिनचैन ना पेड़ों के पीछे छुपा हुआ रहता है जब उसका स्कूल का टाइम रहता है तब तक। अच्छा मतलब कि ये पेड़ों के पीछे छुपा रहता है। शिनचैन मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। ये शिनचैन के बच्चे को मुझे खुद ही ढूंढना पड़ेगा। ये शिनचैन का बच्चा कहाँ पे? ये पेड़ के पीछे नहीं गाइस यार यहाँ पे भी नहीं है। ये शिनचैन छुपा तो छुपा कहाँ है? शिनचैन का बच्चा बाहर आ जा, मुझे सब पता चल गया। अरे वो देखो ये यहाँ पे छुपा हुआ है। शिनचैन का बच्चा चल बाहर निकल। अरे वाह फ्रैंकली भैया आपने तो मुझे ढूंढ लिया। छुपन छुपाई में आप तो बहुत ही प्रो है। छुपन छुपाई की ऐसी की तैसी। चल ऊपर आ जा, मुझे तुमसे सीरियसली बात करनी है। पता है प्रिंसिपल सर आए थे और यहाँ पे मुझे तुम्हारे बारे में सारे का सारा बात पता चल चुका है। तुम स्कूल में लड़ाई करते हो, तुम स्कूल में अपने दोस्तों का होमवर्क चुरा लेते हो, तुम स्कूल में दोस्तों से पैंट चुरा लेते हो, कॉपी किताब चुरा लेते हो, पेन चुरा लेते हो, लड़ाई पीट करते हो, प्रिंसिपल को पाद के महका देते हो और भगा देते हो क्लास से। ये क्या कर रहे हो शिनचैन? ये सब शिनचैन अच्छी बात नहीं है। शिनचैन ये सब तूने क्या किया? अरे क्या हुआ फ्रैंकली भैया, मैंने तो, तो कुछ नहीं किया। तूने कुछ नहीं किया, तूने लड़ाई पीट की, तूने अपने दोस्तों का होमवर्क चुराया, तुमने अपने दोस्तों का पैंट, पेंसिल, पेन ये सब चीज चुराया और गाइस यार प्रिंसिपल के साथ और टीचर के साथ बदतमीजी की। ये सब गलत बात नहीं है तो और क्या है? तुम्हें नहीं पता लेकिन शिनचैन मैं इतना मेहनत करता हूँ यहाँ पे, इतनी मेहनत से कमाता हूँ तुम्हें पढ़ाने के लिए कि मैं चाहता हूँ कि तुम पढ़ लिख करके बड़ा आदमी बने, आई ए वाई एस बने, देश को संभाले, हमारे लॉस सेंटोस को संभाले। बट तुम तो यहाँ पे पढ़ाई लिखाई कर ही नहीं रहे हो, तुम तो स्कूल भी नहीं जाते और हाँ तुम इतना बंक करते हो। शिनचैन कैसे चलेगा ये? मैं इतना मेहनत करके तुम्हारे लिए पैसे कमाता हूँ जिससे मैं तुम्हारे स्कूल का फीस जमा कर पाऊँ और वो लोग ने टीसी दे दिया है। अरे क्या टीसी? अरे नहीं, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं कौन सा स्कूल में पढ़ूंगा फ्रैंकली भैया बताइए।
वही तो मैं भी बोल रहा था, जब तुम ये सब बदमाशी कर रहे थे तब तुम्हें समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब चीज नहीं करना है। अब हमें टीसी मिल चुका है, मतलब कि तुम्हें टीसी मिल चुका है, अब तुम्हें कहाँ एडमिशन मिलेगा बताओ। अब गाइस हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि यार आप लोगों को तो पता ही है भाई स्कूलों में एडमिशन कराना कितना मुश्किल होता है और कितने सारे पैसे लगते हैं। हमारे पास तो गाइस यहाँ पे पैसे भी नहीं है, जो भी पैसे था मैंने यहाँ पे शिनचैन के स्कूल में फीस भरने में लगा दिए। अब पता है गाइस बहुत ही गरीबी आ जाएगी, क्योंकि हमें सामान बेचना पड़ेगा तब जाके हम लोग यहाँ पे शिनचैन का कोई स्कूल में एडमिशन करा पाएंगे। अब हमें ये देखना पड़ेगा कि हम लोग यार शिनचैन का कौन सा स्कूल में एडमिशन कराते हैं। लॉस सैंटोस में ऐसे भी ज्यादा स्कूल है भी नहीं है। अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे पास एक आइडिया है। क्या आइडिया है मुझे ये बता दे। अरे एक नया स्कूल खुला है लॉस सैंटोस में, भूतिया स्कूल, वहां पे चलते हैं पढ़ते हैं, वहां पे ना फीस भी बहुत ही सस्ती है। क्या भूतिया स्कूल? नाम से तो गाइजर बहुत ही अजीबो गरीब स्कूल लग रहा है, लेकिन यार अगर वो सस्ता है तो वहां पे हम लोग तुम्हारा एडमिशन करा सकते हैं। लेकिन इस बार याद रखना वहां पे कोई बदतमीजी मत करना। रुको मैं एक काम करता हूँ, मैं फोन से गाइजर वो भूतिया स्कूल का सारा डिटेल निकालता हूँ, जिससे यार हम लोग पता कर पाए कि वो भूतिया स्कूल कहाँ पे है और वहां पे एडमिशन कराने के लिए हमें क्या क्या चीज की जरूरत पड़ेगी। चलो यार हम लोग गाइजर आज के दिन शिनचैन का नया स्कूल में एडमिशन भी कराना होगा, तो चलो गाइजर यहाँ पे इंटरनेट से भूतिया स्कूल का सारा डिटेल निकालते हैं। चलो। अरे वाह गाइस यार फाइनली मुझे यहाँ पे भूत स्कूल का नंबर मिल चुका है, मैंने यहाँ पे इंटरनेट से नंबर निकाल लिया है। रुको शिनचैन मैं अभी बात करता हूँ। हेलो, भूत स्कूल में बात हो रही है? <laughs> हाँ बताइए। अरे बाप रे, इन लोग का तो आवाज भी एकदम भूतहा टाइप का। हेलो मैम, मुझे अपने भाई का एडमिशन कराना है, वो फाइव इयर्स का है। आप बता सकते हैं कि यहाँ पे क्या क्या चीज करनी पड़ेगी एडमिशन कराने के लिए आपके स्कूल में? <laughs> अगर आपका हमारे स्कूल में एडमिशन करानी है तो सबसे पहले यहाँ पे आके टेस्ट देना पड़ेगा। आपके भाई का तो टेस्ट होगा ही होगा, उनके पेरेंट्स मतलब कि आपका भी टेस्ट होगा, तो आप अपना स्कूल वाला यूनिफॉर्म और बैग लेकर के आ जाइए। लेकिन मैम मैं अपना स्कूल और बैग कब का दस साल पहले ही फेंक चुका हूँ, तो अब मैं क्या करूंगा? अरे फ्रैंकली मैम मेरा पहन लीजिएगा और क्या। ओके ठीक है मैम, मैं स्कूल वाला यूनिफॉर्म और शिनचैन का बैग पुराना वाला पहन के आ जाऊंगा। ठीक है चलो यार शिनचैन, यहाँ पे तुम्हारा टेस्ट होने वाला है, मतलब कि पहले तुम्हारे यहाँ पे टेस्ट होगा, उसके बाद यहाँ पे एडमिशन हुआ जाएगा। अरे वाह टेस्ट होगा, ये देखिएगा टेस्ट मैं आराम से क्लियर कर लूंगा क्योंकि मैं बहुत तेज हूँ। अच्छा देखते हैं शिनचैन की तू तेज है या फिर नहीं। उससे पहले गाइस मुझे यहाँ पे पहले ड्रेस पहनना पड़ेगा स्कूल वाला, क्योंकि यार स्कूल वाला ड्रेस मैंने बहुत साल पहले पहना था, अब तो छोटा भी हो गया होगा। तो चलो स्कूल वाला ड्रेस पहनते हैं। ये देखो दोस्तों, मैं अपने दस साल पुराने वाला स्कूल का कपड़ा पहन चुका हूँ, कितना छोटा हो चुका है कपड़ा, और लेकिन गाइस यार मेरे पास यही है तो मुझे यही पहनना पड़ेगा। शिनचैन और चॉप मैं कैसा लग रहा हूँ? अरे फ्रैंकली भाई ये क्या पहन लिया, एकदम बच्चे लग रहे हैं पांच साल वाले। क्या मैं घटिया लग रहा हूँ क्या? नहीं मालिक आप सच में अच्छे लग रहे हैं। अच्छा मैं अच्छा लग रहा हूँ, चलो यार मैं कम से कम अच्छा तो लग रहा हूँ। दोस्तों आप लोग ही कमेंट करके बताना ये मेरा पुराना स्कूल वाला यूनिफॉर्म आप लोग को कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना? तो चलो शिनचैन और चॉप जल्दी जाते हैं शिनचैन का एडमिशन कराने के लिए नए वाले स्कूल में। अरे हाँ चलिए चलिए जल्दी चलिए। ओके तो यार चलो जल्दी चलते हैं, लेट्स गो।
और सिर्फ यार यहाँ पे मुझे नए वाले स्कूल में जाकर के एडमिशन एडमिशन करानी और देखनी है नए वाला स्कूल कैसा है। आओ जल्दी से आके तुम लोग गाड़ी में बैठो। अरे फ्रैंकलिन एक बात बताइए, नए वाले स्कूल में मेरे दोस्त बनेंगे ना? भाऊ शिनचैन देखना, तुमसे ना सब लोग दोस्ती करना चाहेंगे, देख लेना। क्यों मालिक, मैं सही कह रहा हूँ ना? हाँ शिनचैन, लगता तो ऐसा ही है, बट वहां पर जाके पाद उद मत देना, तो वरना क्या होगा कि सारे के सारे लोग तुमसे दोस्ती तो छोड़ो बात भी नहीं करेंगे। अच्छा ऐसी बात है, ठीक है याद रखूंगा फ्रैंकलिन भैया। और दूसरे एक बात बताइए, स्कूल में कैंटीन तो होगा ना? मुझे समोसे खाने होंगे, चॉकलेट चिप्स खाने होंगे तो? अरे यार ये तो मुझे नहीं पता, बट चलो अभी हम लोग जा रहे हैं तो स्कूल में जाके देख ही लेंगे कि वहां पे कैंटीन है कि नहीं है। अरे और हाँ फ्रैंकलिन एक बात बताइए, स्कूल में ग्राउंड तो होगा ना? अरे यार शिनचैन, मैं भी यहाँ पे स्कूल गया नहीं हूँ, इससे मुझे नहीं पता कि स्कूल में कैंटीन या फिर ग्राउंड है कि नहीं है, बट जहाँ तक मुझे लगता है उस स्कूल में ग्राउंड और कैंटीन तो होना ही चाहिए, जिससे गाइजर बच्चे लोग यहाँ पे खाना भी खा पाए और गाइजर यहाँ पे ग्राउंड में खेल भी पाए। अरे एक बात बताइए, क्लास कितनी बड़ी होगी ये तो बताइए। आ, ये भी मुझे नहीं पता क्लास कितनी बड़ी होगी, अभी हम लोग जाएंगे तो देख लेंगे कि क्लास कितनी बड़ी होगी। मुझे जहाँ तक लगता है भाई यहाँ पे नया स्कूल है, जो भूतिया स्कूल नया स्कूल है ना, तो हो सकता है कि यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग हो और बहुत बड़ी बड़ी क्लासेस हो। अरे वाह, अगर बड़ी वाली बिल्डिंग होगी तो मजा ही आ जाएगा। हाँ ये बात तो सच है, अगर बड़ी वाली बिल्डिंग होगी तो मजा तो आएगा शिनचैन, बट मुझे यहाँ पे इन लोगों का नाम समझ नहीं आ रहा। भूतिया स्कूल, ये नाम कौन सोच के रखता है भाई? अच्छे अच्छे नाम होते हैं, जैसे कि डीएवी हो गया, आरवीएस हो गया, मॉन लिट्रा हो गया, ये सब ज्यादा होते हैं स्कूल। डीपीएस हो गया, ये सारे के सारे नाम होते हैं। ये भूत स्कूल कौन सा है? लगता है हम लोग पहुंच चुके हैं, ये भूत स्कूल है। और गाइस जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये भूत स्कूल की बिल्डिंग में मुझे ठीक ठाक लग रही है। और ये कितना बड़ा स्कूल है। अरे भाई ये तो बहुत बड़ा स्कूल है, चलिए अंदर चलते हैं। और वो देखो, मुझे लगता है वही टीचर से बात हुई है जो हम लोग को बोले थे ये यूनिफॉर्म पहन के आने के लिए और हमारा टेस्ट होगा। चलो गाइजर चलते हैं। भाई यहाँ पे स्कूल में, एक सेकेंड, ये लोग तो गाइस यार, भाई मैं ऐसा क्यों लग रहा है कि ये लोग को मैं जानता हूँ। एक गाइस है इविल टीचर और दूसरी है गाइजर सर्बियन डांसिंग लेडी। ये लोग दोनों ने नया स्कूल खोला है। अरे बाप रे, और इतना बड़ा स्कूल खोल लिया है, मान गए यार तुम लोग दोनों को। अरे मैम आप ही से बात हुई थी थोड़ी देर पहले, जो आपने कहा था एडमिशन कराना है, तो जल्दी से यूनिफॉर्म पहन के आ जाओ, पहले यहाँ पे टेस्ट होगा। <laughs> हाँ मैं स्कूल के प्रिंसिपल हूँ और जो पीछे है वो हमारी हेड टीचर है, वो तुम्हारा टेस्ट लेंगी। क्या मेरा टेस्ट लेंगी? अरे मैम आप गलत समझ रहे हैं, मुझे ये स्कूल में नहीं पढ़ना, मेरे ये छोटे से भाई को पढ़ना है। <laughs> लेकिन टेस्ट तो दोनों का ही होगा, पता तो चले जो तुम्हारा छोटा सा भाई है उसके पेरेंट्स, मतलब कि तुम भाई पढ़े लिखे हो भी कि नहीं। हम लोग जाहिल लोग को एडमिशन नहीं देते हैं। अच्छा ऐसी बात है तो ठीक है भाई, बताइए क्या करना है। तुम लोग को मैनर्स नहीं पता, पहले यहाँ पे आने के बाद गुड मॉर्निंग मैम कहते हैं, उसके बाद बेंच में बैठते हैं। कहाँ गए तुम्हारे सारे मैनर्स? तमीज उमीज सिखाई गई है कि नहीं गई है?
फ्रैंकली भैया देखिए ये टीचर कितनी गुस्सैल है, हम लोग को डांट रही है, मुझे ये स्कूल में नहीं पढ़ना, ये हम लोग को मारेंगे भी। शिनचैन यहाँ पे हम लोग की गलती है, इसीलिए माफी मांगो और गुड मॉर्निंग बोलो। और से भी यार यहाँ पे ही पढ़ना होगा क्योंकि और कोई स्कूल में तुम्हारा एडमिशन होगा नहीं, और यहाँ पे फीस भी सस्ता है, तो मैं यहीं पे एडमिशन करा सकता हूँ। चुपचाप यहाँ पे सॉरी बोलो, गुड मॉर्निंग बोलो और बेंच में बैठो। ठीक है फ्रैंकली भैया, सॉरी मैम गलती हो गई, क्या मैं बेंच में बैठ सकता हूँ?
हाँ ये हुई ना बात, अब बैठो बेंच में।
चलो दोस्तों फाइनली बेंच में बैठता हूँ मैं।
और तुम बड़े से लड़के, तुम्हें इनविटेशन कार्ड भेजूं सॉरी बोलने के लिए और गुड मॉर्निंग बोलने के लिए?
अरे मैम गुस्सा मत करिए, गाइस ये मैम तो बहुत ही गुस्सैल है, माफ करिए मैं गलती हो गया, सॉरी बोलता हूँ उसके लिए। और good morning ma'am, good morning ma'am, क्या मैं बेंच में बैठ सकता हूँ?
हाँ अब जाके बेंच में बैठो, देखते हैं तुम्हारा एडमिशन कैसे होता है। मैं बहुत टफ क्वेश्चन पूछती हूँ।
ओके चलो देखते हैं। और से भी यार शिनचैन और मैं बहुत इंटेलिजेंट है, तो हम लोग तो जवाब दे ही देंगे।
हाँ कुत्ते, तुम्हें यहाँ पे क्या मिठाई भेजूं क्या सॉरी बोलने के लिए? भाऊ मुझे भी सॉरी बोलना पड़ेगा। सॉरी मैम, माफ करिए, क्या मैं बैठ सकता हूँ? अच्छा बैठोगे, कुत्ते कहेंगे जाओ साइड में। हाँ ये स्कूल में तो मुझे बेइज्जत कर दिया गया, माफ करिएगा मालिक, मैं जा रहा हूँ, मुझे बेइज्जत करके भगा दिया गया। चलो यहाँ पे बैठ जाता हूँ चुपचाप।
अरे मैम कुत्ता मत बोलिए उसे, उसका नाम चॉप है, वो मेरे जैसा इंसान है, कुत्ता बोल रहा है आप उसे, हर्ट कर रहे हैं उसे।
मुझे मत सिखाओ मुझे क्या करना है, जल्दी जल्दी बताओ जो मैं क्वेश्चन पूछती हूँ।
अरे आप पूछिए तो, तब से हम लोग को डांट रहे हैं, क्वेश्चन तो पूछिए।
अच्छा तेजी वो भी मुझसे, चलो ठीक है, मुझे एक बात बताओ, मैं तुमसे डिफिकल्ट वाला क्वेश्चन पूछूंगी।
अरे हाँ हाँ पूछिए पूछिए, किससे पूछेगा, हम लोग सब बता देंगे, हम लोग बहुत इंटेलिजेंट हैं।
हाँ चलो सबसे पहले पहला क्वेश्चन है, मैथ से पूछती हूँ, वन प्लस वन क्या होता है? और तुम बताओगे बड़े वाले लड़के।
वन प्लस वन क्या होता है यार, मैं तो मैथ में बहुत ही घटिया था दोस्तों, आप ही लोग कमेंट करके बताओ वन प्लस वन क्या होता है। शिनचैन वन प्लस वन बता। अरे फ्रैंकली मैं सोचिए, एक गाड़ी है और दूसरी गाड़ी है, तो दो गाड़ी आपके गराज में आ गई, तो कितनी गाड़ी हुई? दो, टू टू, तो बोल दीजिए ना। अरे हाँ टीचर, दो टू टू।
हाँ जवाब दे दिए, बच गए। ये छोटा बच्चा कुछ ज्यादा ही तेज है, बचा लिया अपने भाई को। अगर ये अभी गलत जवाब देता तो स्कूल में एडमिशन हो ही नहीं पाता। अब मैं क्या करूं? चलो ये छोटे बच्चे से ही सवाल पूछती हूँ। चलो बच्चे मैं तुमसे सवाल पूछती हूँ, जरा मुझे ये बताओ दुनिया का सबसे पुराना जानवर कौन सा है?
अरे पुराना जानवर? अरे मैं बताऊंगा टीचर, मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा, अरे मैं बताऊंगा, वो तो डायनासोर है।
है गलत जवाब, डायनासोर तो है ही नहीं, क्योंकि डायनासोर जिंदा थोड़ी ना है। मैं पूछ रहा हूँ अभी तक का पुराना सा जानवर कौन है?
अरे आप मुझसे पूछे ना तो मुझसे आंसर सुनिए, वो है वो है जेबरा।
हाँ जेब्रा वो कैसे?
अरे क्योंकि जेब्रा ब्लैक एंड व्हाइट है अभी भी।
हाँ जेब्रा ब्लैक एंड व्हाइट इसलिए।
देखिए मैम बात तो सही है, शिनचैन ने जवाब सही दिया, लॉजिक पकड़िए ना, मतलब लॉजिक वाला बात बोला है शिनचैन।
हाँ चलो ठीक है, मतलब कि सच में ये बच्चा तो तेज है। तो चलो एक आखिरी क्वेश्चन, अगर तुम बता लेते हो तो ये स्कूल में पक्का तुम्हें एडमिशन मिल जाएगी। बोलो पूछूं क्या?
अरे हाँ हाँ मैम पूछिए पूछिए, ऐसे भी आपने दो क्वेश्चन तो पूछ लिया है और दोनों का हम लोग ने सही जवाब दिया है, तो चलिए तीसरा का भी पूछ लीजिए।
चलो ठीक है, मुझे एक बात बताओ, बहरे को इंग्लिश में क्या कहेंगे? जल्दी बताओ, बहरे को इंग्लिश में बोलते क्या है?
आप बहरे को इंग्लिश में क्या बोलते हो दोस्तों? आप बहरे को, अरे शिनचैन बताना यार बहरे को क्या बोलते हैं, मैम को जल्दी बता। अरे रुकिए, बहरे को क्या बोलते हैं? आ, ये तो मुझे नहीं पता, चलो दिमाग लगाता हूँ। अरे हाँ मैम सुनिए, बहरे को तो कुछ भी बोल दीजिए, उसे क्या समझ में आएगा।
हाँ
ये क्या? अरे हाँ मैम शिनचैन तो सही कह रहा है, शिनचैन के पास दिमाग बहुत ही तगड़ा है, शिनचैन जो भी बोलो भाई बहुत ही तेज बच्चा है, बहरे को कुछ भी बोल दीजिए उसे सुनाई थोड़ी ना देगा।
अरे वाह, ये बच्चे का दिमाग तो बहुत ही तेज है।
अरे वही तो मैं मैम बोल रहा था, बच्चे का दिमाग बहुत ही तेज है, तो क्या आप अपने स्कूल में इसको एडमिशन देंगे?
आ, ठीक है सर, भी डांसिंग लेडी मैम, ये बच्चे का एडमिशन ले लेते हैं, ये बच्चा तेज है। <laughs> ठीक है, ये बच्चे का एडमिशन कंफर्म होता है। और ये बच्चे के भाई का? मैम इसका एडमिशन नहीं हो पाएगा।
ओए मैम मैं एडमिशन कराने भी नहीं आता, मैं बस शिनचैन का एडमिशन कराने के लिए आता हूँ। फाइनली गाइस शिनचैन का एडमिशन हो चुका है। <laughs> हाँ अब आप कल से स्कूल आ सकते हैं, आज अब अपना स्कूल का पूरा बिल्डिंग देख सकते हैं। अरे वाह गाइस यार, अब हम लोग अंदर जाके पूरा स्कूल का बिल्डिंग देख सकते हैं। चलो शिनचैन एक काम करते हैं, अंदर जाते हैं और अंदर जाके पूरा स्कूल देखते हैं। अरे हाँ फ्रैंकलिन भाई चलिए। अरे चॉप अंदर आ जा भाई, स्कूल देखते हैं मजा आएगा। अरे हाँ चॉप आ जाओ आ जाओ, स्कूल में चलते हैं मजा आएगा।
भाऊ रहने दीजिए मालिक, और से भी पता है ये टीचर मुझे भगा दी स्कूल से, मैं अंदर नहीं जाऊंगा स्कूल के, फिर भगा दी तो।
अरे हाँ दोस्तों, हो भी सकता है कि स्कूल में चॉप या फिर कुत्ता अलाउ ही ना हो, इसलिए छोड़ो चॉप, तुम गाड़ी के पास ही रहो। चलो गाइजर अंदर जाते हैं और गाइजर पूरा स्कूल देखते हैं। जो भी बोलो गाइजर, यहाँ पे स्कूल की बिल्डिंग ना बहुत ही बड़ी बड़ी है, जो गाइजर मजे आ गया देख करके। इसके अंदर जाके शिनचैन पढ़ेगा, सोचो गाइजर। चलो यार अंदर चलते हैं और गाइजर और ये स्कूल को एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ की बड़ी बड़ी बिल्डिंग देख करके मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं दोबारा से यहाँ पे एडमिशन ले लूँ और यार दोबारा से पढ़ाई चालू कर दूँ। अरे करिए करिए, साथ में पढ़ेंगे, मजा आएगा फ्रैंकलिन भैया। नहीं यार मुझे दोबारा से नहीं पढ़ना, लेकिन यार देख सकते हैं यहाँ पे गाइस यार वाह कितनी अच्छी अच्छी लड़कियां भी है पढ़ने के लिए आती है। एक सेकेंड, शिनचैन, शिनचैन कहाँ चला गया? अरे शिनचैन वहां चला गया। अरे शिनचैन आजा भाई, इधर आजा। अरे दीदी आप मुझे अपना नंबर दोगी, मेरे भैया को जरूरत है। शिनचैन तू आ जाएगा कि नहीं आएगा, इधर आजा जल्दी।
शिनचैन जल्दी आ जा, वो देख वो चली गई। अरे वो बुला रही है आपको कॉफी डेट में। चुप हो जा शिनचैन, चुप हो जा। ऐसे ही घटिया सा ड्रेस मुझे पहना के लेके आया और लड़की लोग के सामने शर्मिंदा कर रहा है हाफ पैंट में। छोड़ो गाइस ये शिनचैन ना, मैं क्या है बताओ। लेकिन यार जो भी बोलो, ये स्कूल का भाई बिल्डिंग बहुत ही बड़ा बड़ा है, जिसको देख करके यार बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो गाइस यार इस तरफ चलते हैं। इस तरफ क्या है? अरे वाह गाइस यार यहाँ पे मुझे लगता है प्ले ग्राउंड है, जो गाइस यार यहाँ पे बच्चे लोग खेल सकते हैं। चलो जल्दी जाता हूँ और देखता हूँ। वाह यार ये प्लेग्राउंड तो बहुत ही बड़ा है शिनचैन, देख रहे हो यहाँ पे कोई भी बच्चा नहीं है। यहाँ पे लगता है भाई यहाँ पे दौड़ने का जगह है जिसमें हम लोग यहाँ पे दौड़ करके यहाँ पे खेल सकते हैं। अरे फ्रैंकली भाई सच में ये स्कूल तो कमाल का है। अरे हाँ शिनचैन जो भी बोलो, ये स्कूल तो बहुत ही कमाल का है। देख रहे हो यहाँ पे कितना ही बड़ा प्लेग्राउंड है और यहाँ पे स्टेडियम भी है, जिससे यार बहुत ही मजा आएगा। जब भी यार यहाँ पे फंक्शन या फिर यहाँ पे मैच होगा, देखने और खेलने में बहुत ही मजा आएगा। भाई कुछ ही बोलो, ये स्कूल तो बहुत ही कमाल का है, जहाँ पे शिनचैन का एडमिशन होने वाला है। कल से यहाँ पे शिनचैन पढ़ने के लिए आ जाएगा। यहाँ पे एक सेकंड, ऐसे कैसे बच्चे हैं जो कैसे लंगू पंगू घूम रहे? अरे भाई साहब तुम लंगू पंगू क्यों घूम रहे हो, क्या हो गया? अरे भाई साहब क्या हो गया? अरे सुनो तो, लंगू पंगू क्यों घूम रहे हो? अरे अरे डर क्या क्यों भाग रहे हो? अरे रुको, अरे मैं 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 यहाँ पे टीचर नहीं हूँ, मैं पीटी टीचर नहीं हूँ। अरे यार ये पीटी टीचर सोच करके भाग गया यार। लंगू पंगू, पता नहीं लंगू पंगू क्यों घूम रहा था। अरे फ्रैंकली बाबा जॉगिंग करके आया था, थक गया होगा इसीलिए। अच्छा ऐसी बात है, मुझे पता नहीं था। अरे कुछ ही बोली फ्रैंकली भाई, ये स्कूल में लड़कियां बहुत है। चुप हो जा शिनचैन, अगर यही सब चीज देख के तो मुझे भी मन कर रहा है कि दोबारा से ये स्कूल में एडमिशन ले लूं और दोबारा से पढ़ाई चालू कर दूं। बट छोड़ो यार, मेरा तो उम्र जा चुका है, तुम आराम से पढ़ना। तो दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को गाइस यार ये शिनचैन का नया वाला स्कूल कैसा लग रहा है, जल्दी से नीचे कमेंट करके बताना। कल से गाइस यार शिनचैन यहाँ पे पढ़ने के लिए आएगा और सोचो यार यहाँ पे शिनचैन अपने क्लासमेट से मिलेगा, अपने नए नए दोस्त बनाएगा और कितना मजा करेगा। लेकिन यार मुझे यहाँ पे टीचर में डाउट लग रहा है, क्योंकि यहाँ की टीचर बहुत ही स्ट्रिक्ट है, इसलिए शिनचैन होमवर्क टाइम पे करना और यहाँ पे बंक मत करना, तो वरना बहुत पिटाई पड़ेगी। अरे ठीक है फ्रैंकली भैया, चलिए ठीक है, मैं आपका सारा का सारा बात मानूंगा और पढ़ाई भी अच्छे से करूंगा और पढ़ लिख करके आईएएस बनूंगा। ओके तो यार आज के यहाँ पे हम लोग एंड करते हैं। आप लोग कमेंट करके बताना कि आज का एपिसोड कैसा लगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि शिनचैन का नेक्स्ट डे कैसा होने वाला है स्कूल का, तो कमेंट करके पार्ट टू जरूर लिखना। हम लोग पार्ट टू जल्दी जल्दी लेके आएंगे। ओके तो यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और ये वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।